बात करेंगे बलरामपूर जिले की जहां वाडरोफ नगर ब्लॉक की ग्राम पंचाय तो सुरसा के तोलकू पारा के ग्रामण आजादी के 70 साल बीच जाने के बाद भी मूलभुस सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं गर्वती महिलाओं को अगर हॉस्पिटर लेजवाना हो तो उनके घर तक एम्बुलिंस भी नहीं पहस पाती है लोगों को घर जाने के लिए छोटी बड़ी कुल तीन नदी को पार करना पड़ता है जिसमें से एक भी नदी में पुलिया नहीं भे सकी है पार है जो पर्शन परा में है यह को आज तक काने की कुछ नहीं हुआ है इनका मतलब बहुत दीकत होता है दीकत क्या है लाला कुछ नहीं है धोड़ा का पानी पीते हैं अगा क्या करेंगे इस पी रहे हैं गंदा पानी आज तक पारा में पच्मे पारा में आज तक निए खोड़ा इसा है पानी कर समसिया हमके हाँ और शनक कर समसिया पूर कर समसिया पारा में पानी की समसिया से रोग जूज रहे हैं वहाँ परभाद के पानी और रोड़ी के पानी का वह सेवन करते हैं और इसी पर जारा जानकारी कि लिए हम हर साथ में समझ आता हूँ सुदीप उपाध्याय चुड़ गया है सुदीप आखिर क्या कुछ वज़ा कि आजादी के इतने साल बाद भी मूलभू सुविधाओं के लिए तरस रहा है बलवा पूर के निवासी जी मैं बताना चाहूंगा वाड़ अगर विकास्खंड अंतरगात आने वाला ये ज्राम पंचार पूर्टा अभी नया विकास्खंड बना हुआ है पिछले कई वर्षों से भाजपा की सरकार रही है इस गाउं में कई नेता मंत्री अधिकारी वहिश अधिकारी है लेकिन आज तक इस गाउं में मूल भूत सुविधा क्या है वो पेजल की समत्या हो या तड़क हो या पूल पुलिया हो इस पर कोई ध्यार नी दिये इसमें लगभग 100-500 की जन संख्या में रहने वाले कोराकू जन जाती के लोग काफी परेशान है उनको पीने से लिए पानी की ब्योस्तानी है जो नदी नालों का पानी पी रहे हैं अपने वाहन को अपने घर तक ले ले जा पा रहे हैं यहां तक की अंबूलेंस तक उनके घर तक पहुश पाई है जो दिए यहां पर आपको रोकना चाहूंगे हमारे साथ पे CEO जन पर चुड़ गया है वेद प्रकास पांडे वेद प्रकास ची बहुत स्वागत है आपका सुराजक स्थ में है जे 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 वेद प्रकास ची बलरामपूर से मामला सामने आया है जहां पर 100- संदेशों के अबादी का एक गाउं है जोहां पर ना तो पीने के लिए पानी है ना तो वहां पर कोई मूल्भू सुविधा अभी तक पहुश पाई है क्या कुछ कहेंगे आप अबस दो हैं ना है जोह एक पानी मतलब बन ना पानी आ रहा है और यह बात आपी के चैनल के मांगव पर पाद भी आई थी तो मैंने वहां के जो रास्ता है रास्ते कभी मने करवा गिया है तो पीने के लिए बने फुवा के लिए जो है तो अभी बरसात में तो संभाव नहीं है और बरसात के बाद ये सारी सुभाएं वहाँ हो जाएंगे और जो एक खाहिल पंप है उसका मरंबर के जो है परवाई जिए तो आप देखेंगे कि जो गड़ों में से वहां की जो औरते हैं वो पानी भरने को मजबूर है और अभी बरसात खत्म होने में काफी वक्त है तो इस बीच क्या कुछ सुविधा आप उन लोगों को प्रवाइट करेंगे हमें की हैं पंप कि मारा उसको हमें सुविधा रहे हैं जो सुदर भी जिया होगा तब तक सुदरेगा सर यह बस आज यह कल में की तो दिन के अंदर जे और इसके अलावा भी कई सारी यहां पे जो सुविधा हैं उससे यह लोग बंचित है हॉस्पिटल की जो एंबुलेंस आज कल में हो जाएगी बाकी जो सुविधा है वो कब तक उबलब्द कराई जाएगी पानी के हम यह कुवा का जो है क्योंकि और हैंसम अगर वहां बनवाते हैं तो वह सबसे नहीं हो जाएगी यह बाकी जो सुविधा हैं वो सर कब तक इन लोगो तक पहुंचाई जाएंगे यह सब यह परसात जैसे हुआ मतलब आवा को सबसे पहले साज़ा रुप कराएंग यह परसों वहां के पूरा मूलभू जो भी आउचता है उसको पूरा करने के लिए मुझा हुआ हुआ है जी बलकुल वेद प्रिकार जी आजादी को सत्तर साइसे जादा हो चुके हैं और आज भी देखिए कई सारे ऐसे गाउं हैं जहां तक मूलभू सुविधाय नहीं प पूरा में लेखे आउंगा बलकुल उमीद करता है कि आपके द्वारा जो इन तक ग्रामिन लोग हैं उन तक सुविधा पहुचाई चाहिए हमारे साथ में जूटने के लिए बहुत सुक्रिया आपका